Hello guys, welcome back to our another long video. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सबसे पहले गाइस आप सब लोगों को thank you मेरी वीडियो को सपोर्ट करने के लिए और वीडियो को लाइक और Comment करने के लिए। तो चलो गाइस शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आप सबको याद होगा कि पिछली वीडियो में हमने एक बड़े pokemon से फाइट की, जिसकी वजह से हमारा छोटू pokemon काफी इंजर्ड हो गया था। Then आप सबको याद हो तो हमने अपने छोटू pokemon को हील करने के लिए पेल बॉक्स क्राफ्ट किया था ताकि हमारा छोटू pokemon ठीक हो सके। तो चलो हम फटाफट चल के देखते हैं कि हमारा pokemon हील हुआ है या नहीं। तो फटाफट से हम इसको बाहर निकाल के देखते हैं कि उसकी सारी इंजरीज ठीक हुई या नहीं। तो ये देखो गाइज, ये बाहर आके कितना खुश है। बाहर आते ही ये हमारे लिए काम करने लग गया, बोले तो माइनिंग करने लग गया। तो I think ये एक वर्कर pokemon है, ये हमारे लिए स्टोन्स इकट्ठे कर रहा है। तो चलो गाइज हम इससे थोड़ा सा सामान ले लेते हैं और फिर इसे इसका काम करने देते हैं। तो हमारा नेक्स्ट टास्क है कि हमें पांच लैम्बोल पोकेमॉन्स को कैप्चर करना है। तो गाइस पोकेमॉन्स को कैप्चर करने के लिए सबसे पहले हमें स्पेल बॉल क्राफ्ट करनी पड़ेगी। तो चलो फटाफट से हम स्पेल बॉल क्राफ्ट करते हैं, पर उसके लिए हमें वुड की ज़रूरत है। तो पहले हम फटाफट अपनी एक्स निकाल कर वुड कट कर लेते हैं। I think इतना वुड काफ़ी होगा। तो चलो वापस चल के अपनी टेबल पर स्पेल बॉल क्राफ्ट करते हैं। अरे ये क्या गाइस, हमारे पास तो बस चार स्पेल बॉल क्राफ्ट करने जितना ही मटेरियल है। तो पहले चार स्पेल बॉल क्राफ्ट कर लेते हैं, एक स्पेल बॉल का मटेरियल बाद में ढूंढकर क्राफ्ट कर लेंगे। तो अब हमारी चार स्पेल बॉल क्राफ्ट हो चुकी हैं। तो अब हम और वुड लाते हैं जिससे हम अपने फिफ्थ स्पेल बॉल क्राफ्ट कर लें। तो फटाफट से वुड कलेक्ट करने के लिए पेड़ कट करते हैं। अरे ये क्या गाइस, हमने तो पूरा ही पेड़ कट कर दिया। तो चलो फटाफट क्राफ्ट टेबल के पास चलते हैं और अब हमें स्टोन्स चाहिए। तो चलो फटाफट से भागकर अपने pokemon के पास चलते हैं। ये देखो pokemon ने कितने सारे स्टोन्स इकट्ठे कर लिए और हम उससे स्टोन्स उठा लेते हैं। बट ये क्या गाइस, हमारा बैग काफ़ी भारी हो गया है, मैं ढंग से चल भी नहीं पा रही हूँ। पर चलो हम स्पेल बॉल क्राफ्ट कर लेते हैं। पर आज हम एक एक्स्ट्रा स्पेल बॉल क्राफ्ट कर लेते हैं ताकि अगर हमसे एक स्पेल बॉल मिस भी हो जाए तो हमें दिक्कत ना हो। तो चलो गाइस फटाफट हम अपना टास्क कंप्लीट करने के लिए पोकेमॉन्स को कैप्चर करते हैं। तो आप सबको याद हो तो ये वो छोटे छोटे पोकेमॉन्स है जो शीप जैसे दिखते हैं। अरे हट ना आगे से, रास्ते के बीच में खड़ा है। ये ले एक पंच। अरे ये क्या गाइस, अपने कैटेविया ने तो इस pokemon को किल ही कर दिया। अरे कैटेविया तू वापस बॉल में आ जा, मुझे कोई फालतू का लफड़ा ही नहीं चाहिए। तो चलो अब हम नीचे की तरफ चलते हैं। ये pokemon हमें वहीं मिलेंगे जहाँ ग्रास ज़्यादा होती है। ये देखो रास्ते में बेरीज मिली, इन्हें उठा लेती हूँ, आगे जाके पेट पूजा करने में काम आएंगी। अरे गाइज आज ये pokemon पता नहीं कहाँ मर गए। वैसे तो इतने सारे घूमते रहते हैं बट आज नीड है तो एक भी नहीं दिख रहा। यहाँ पर तो pokemon दिख ही नहीं रहे। तो चलो ऊपर की साइड जाके देखते हैं। वो देखो गाइज, वो रहा सामने वो pokemon. चलो फटाफट से चल के इसे कैप्चर करते हैं, इसने हमें बहुत घुमाया है।
फटाफट pokemon को बाहर बुलाते हैं। चल कैटेविया आजा, फटाफट से इन्हें कैप्चर करना है, कभी ये भाग न जाए। और ये ले एक पंच। और ये मैंने एक स्पेल बॉल फेंकी और आई थिंक एक pokemon कैप्चर हो गया। अरे कैटेविया बेवकूफ़, ये तूने क्या किया? इसे हमें किल नहीं करना था, हमें इसे कैप्चर करना था। अब तू मर गया, रुक गया तू तो आज, भाग कहाँ रहा है, रुक अंदर चल तू। तो गाइस आप सबने देखा ये कैटेविया बेवकूफ़ ने क्या किया, जिस pokemon को हमें कैप्चर करना था कैटेविया ने उसे ही मार दिया। अब हमें फिर से पॉकीमोन्स को ढूंढना पड़ेगा, पर ये क्या, हमें तो बस एक ही pokemon को ढूंढना है। तो गाइस मेरे को लगता है मैंने पहले भी लैम्बोल pokemon को कैप्चर किया है, इसलिए टास्क में ये हमें बस एक ही pokemon दिखा रहा है। तो चलो फटाफट से पहाड़ से नीचे देखते हैं वहाँ कोई pokemon है या नहीं। अरे ये देखो, वहाँ एक pokemon अपने झुंड से अलग है, तो चलो इसे कैप्चर करते हैं। पर गाइस हमें पहाड़ से संभल कर नीचे उतरना पड़ेगा, क्योंकि ज़्यादा ऊंचाई से जंप करने पर हमें सीरियस इंजरीज हो सकती हैं। तो ये लो गाइस, हमारी सेफ लैंडिंग हो चुकी है। और ये ले एक पंच, ये ले। अरे गाइस ये क्या, हमारी एक स्पेल बॉल वेस्ट हो गई और ये दूसरी स्पेल बॉल। और ये लो, हमारा ये टास्क कंप्लीट हुआ। अब हमारा अगला टास्क है, हमें एक पैराशूट क्राफ्ट करके कहीं ऊंचाई से जंप करनी है। तो चलो फटाफट अपने बेस की तरफ जाके अपना अगला टास्क कंप्लीट करते हैं। और ये देखो गाइस, यहाँ कितने सारे लैम्बॉल घूम रहे हैं, जब इनकी ज़रूरत थी तब एक भी दिखाई नहीं दे रहा था। तो ये देखो सामने एक मैमोन pokemon है, ये कितना बड़ा है। अब हमें इससे पंगे नहीं लेने हैं, तो चलो इसके साइड से चलते हैं। गाइस मेरे को डर लग रहा है क्योंकि हमारे पास जो pokemon है वो किसी काम का नहीं है, बहुत बेवकूफ़ है। गाइस हम इतनी मेहनत करते हैं, प्लीज़ आप सब हमें सपोर्ट करो, हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe करो। तो ये हम अपनी क्राफ्ट टेबल के पास पहुंच गए हैं, तो चलो फटाफट से टेक्नोलॉजी में जाके पैराशूट को अनलॉक करते हैं। कहाँ है, कहाँ है? अरे ये रहा। अब जल्दी से पैराशूट क्राफ्ट करते हैं, जिसके लिए हमें सबसे पहले वूल चाहिए। तो वूल हमारे पास है, लेकिन पैराशूट बनाने के लिए हमें क्लोथ चाहिए। तो पहले वूल से क्लोथ बनाते हैं, वो अब हमारे पास क्लोथ है, पैराशूट बनाते हैं। तो अब हमारे पास क्लोथ है, तो चलो पैराशूट बनाते हैं। ये देखो गाइस, हमारा लैम्बोल pokemon हमारी हेल्प कर रहा है पैराशूट बनाने में। ये हमारी हेल्प करके कितना खुश हो रहा है। अरे ये क्या, मैमोन आ गया, चलो भागते हैं। अरे भाई मैमोन, तो हमारे बेस की साइड क्यों आ रहा है? चलो जल्दी से भाग के दूर चलते हैं। अब हमें जंप करने के लिए ऊपर जाना पड़ेगा, तो चलो पैराशूट टेस्ट करते हैं ऊपर जाके। पर गाइस मेरे को बहुत संभाल के जाना पड़ेगा, अगर मैं यहाँ से गिरी तो मेरी हड्डियों का कचुम्बर निकल जाएगा। तो अब मैं ऊपर आ चुकी हूँ, तो चलो ऊपर वाले का नाम लेकर जंप करते हैं, जो होगा देखी जाएगी। और ये देखो गाइस, हमारा पैराशूट तो बहुत स्मूथली काम कर रहा है।
अरे ये देखो, इसने मेरे को सेफली लैंड करा दिया बिना किसी डैमेज के। तो अब हम अपना नेक्स्ट टास्क शुरू करते हैं, जो कि है एक शील्ड क्राफ्ट करना। तो सबसे पहले टेक्नोलॉजी में जाके शील्ड को अनलॉक करते हैं। कहाँ है कहाँ है कहाँ है? अरे ये रही। तो गाइस हमने शील्ड को अनलॉक कर लिया है। तो अब हमें शील्ड बनाने के लिए पैलेडियम फ्रेगमेंट चाहिए। वुड तो हमारे पास है ही। स्टोन और फाइबर हमें कलेक्ट करना है। तो चलो फटाफट से स्टोन और फाइबर लेकर आते हैं। सबसे पहले अपने एक्स निकाल के वुड को काटना स्टार्ट करते हैं। मेरे हिसाब से काफी वुड हो चुकी है। तो गाइस अब हमें पैलेडियम फ्रेगमेंट चाहिए, बट उसके लिए पहले स्टोन पिक एक्स बनानी पड़ेगी। तो हम फटाफट से स्टोन पिक एक्स बना लेते हैं। ये देखो हमारी स्टोन पिक एक्स बन गई है। देखते हैं हमें क्या चाहिए। अब हमें चाहिए स्टोन। चलो स्टोन इकट्ठे करते हैं। पर ये क्या गाइस, जैसे ही हमने स्टोन्स को उठाया हमारा बैग फुल हो गया। तो चलो थोड़े से स्टोन्स को गिरा देते हैं। गाइस हमारे पास सामान बहुत ज़्यादा है, तो चलो सबसे पहले वुडन चेस्ट बना लेते हैं। वुडन चेस्ट के लिए हमें स्टोन्स की नीड है, तो चलो स्टोन्स लाते हैं। और गाइस रात होने वाली है, तो हमें फटाफट काम करना पड़ेगा। चलो हम फटाफट से वुडन चेस्ट क्राफ्ट करते हैं। तो गाइस हम सरवाइव कर पाए या नहीं, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में पता चलेगा।